नमस्कार दोस्त, आप सभी को आप सभी की चैनल TEAM TECH SUPPORT में स्वागत है। मैं फिर से एक बार आप सभी के साथ जुड़ चुका हूं और मैं कौन हूं आप सभी जानते हैं। आज की इस वीडियो की क्या विषय वस्तु है उस बारे में आप सभी क्लियर हो ही चुके हैं, क्योंकि वीडियो के थंबनेल आप सभी ने पढ़ लिया है। तो चलिए फिर मूल कंटेंट की ओर चलते हैं और आज की विषय वस्तु है IIBF EXAM. IIBF EXAM किस लिए चाहिए होता है, इस वीडियो को जिस दर्शक देख रहे हैं मेरे हिसाब से 99 मतलब निन्यानवे प्रतिशत लोगों को पता है। अगर आप किसी सीएसपी बन के का, किसी भी बैंकों के साथ एज ए सीएसपी वर्क कर रहे हैं तो इसलिए आपको IIBF EXAM क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। और भी कुछ कामों पे, जैसे अगर आप किसी बैंकों का सीएसपी नहीं है फिर भी आप बैंक रिलेटेड वर्क कर रहे हैं, वहाँ पे भी IIBF की ज़रूरत है। जैसे अगर आप as a C S C V L E के रूप में काम कर रहे हैं तो भी IIBF की ज़रूरत है। अगर आप किसी अन मतलब और अनऑर्गेनाइज्ड किसी ऐप में काम कर रहे हैं, अनऑर्गेनाइज्ड इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इस तरह की आप पहले जो है बैंकिंग वर्क के लिए नहीं है। बैंकिंग वर्क के लिए जो जो पोर्टल है, जैसे एसबीआई का सीएसपी है, पंजाब नेशनल बैंक की सीएसपी है, इसके अलावा आपका आईडीएफसी बैंक का सीएसपी है, एचडीएफसी का है, एक्सिस का है, उन बैंकों में अगर आप सीएसपी कहते हैं तो पहले आज से एक साल पहले से IIBF पहले मैंडेटरी है, पर इन पोर्टल में पहले मैंडेटरी नहीं है। इन पोर्टल में बाद में मांग रहा है, ऐसा कुछ हालत में है। पर आप सभी को ये अपडेट दे दूं कि अभी बहुत ऐसे पोर्टल है जहाँ पे अकाउंट ओपनिंग के काम शुरू हो चुके हैं। उन पोर्टल में पहले से ही IIBF का CERTIFICATE रहना जो है आप जरूरी पड़ने वाले हैं। खास करके अगर आप आज के डेट में सीएससी वीएलई नहीं है तो आप सीएससी अप्लाई करने जाओगे, किसी ना किसी जरूरत पड़े तो अपनी जरूरत के हिसाब से आप आगे जाओगे सीएससी अप्लाई करने के लिए। तो आज के डेट में अगर आप सीएससी अप्लाई करने के लिए जाओगे तो पहले ही आपको IIBF का CERTIFICATE अपलोड करना जरूरी है, मतलब आपको IIBF पास करना जो है वो बेहद इंपॉर्टेंट अभी हो चुके हैं। तो इसका मतलब आप समझ ही चुके हैं कि अगर आप एज ए बैंकर का वर्क करना चाहते हैं, आप बड़े बैंकर हो या छोटा बैंकर, क्योंकि आज के डेट में बैंक सीएसपी जो है वो मानता है खुद को कि मैं बहुत बड़े बैंकर हूं और किसी अदर पोर्टल में वर्क कर रहे लोगों को मान रहे कि मैं छोटा बैंकर हूं, मतलब सोचने की बारी है। आप बता दो छोटा या हो बड़ा, अगर आप एज ए बैंकर वर्क कर रहे हैं, मतलब लोगों के बैलेंस इंक्वायरी करना हो, कैश विड्रॉल करना हो, मिनी स्टेटमेंट निकलना हो, एटीएम से कैश विड्रॉल या फिर बैलेंस इंक्वायरी करना हो, किसी को पैसा ट्रांसफर करना हो और खास करके लोगों की अकाउंट ओपनिंग करना हो, तो आपको IIBF EXAM जो है वो क्लियर करना ही पड़ेगा। और सिर्फ क्लियर नहीं, मतलब क्लियर मतलब आप एग्जाम दे दिए बस ये नहीं, आपको पास भी करना होगा। पहले तो 50% मार्क्स होना पड़ता था, अभी शायद फिर 40% मार्क्स में भी अलाउ हो जाते, मतलब आप पास कर जाओगे, पर इसके लिए आपको एग्जाम देना बहुत ज़रूरी है। सो, आपको इस एग्जाम को क्लियर करना करने के लिए आपको भी प्रिपेयर होना पड़ेगा। इसके लिए आपको यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे ट्रेनिंग सेशन की। आप गूगल में भी गूगल सर्च करेंगे, इसका भी आपको बहुत सारे रिजल्ट सर्च रिजल्ट मिल जाएंगे कि आप किस तरह से एग्जाम देंगे, क्या क्वेश्चन मार्क्स होंगे, और खास करके IIBF की वेबसाइट में भी आपको क्या-क्या कोर्स लेना पड़ेगा, मतलब कौन-कौन सी चीज़ें पढ़ने पड़ेंगे उसकी भी लिस्ट दिया हुआ है। पर मेरे हिसाब से जिस तरह से हमने एग्जाम दिया था, अगर मैं उसका डिटेल्स आपको बताऊं तो सबसे बेहतर है कि गूगल में गूगल में अगर आप सर्च करते कि IIBF exam question and answer, तो आपको यहाँ पे बहुत तरह के मिल जाएंगे, अपने खुद की लैंग्वेज में मिल जाएंगे। क्योंकि मैंने अंग्रेजी में दिया था, पर उस समय बंगाली भी मेरे लिए सोल्यूशन था, HINDI भी था। तो अगर आप HINDI भाषी है तो आप HINDI में दे सकते हैं, आप बंगाली है तो बंगला में भी दे सकते हैं। आ, खास करके अगर आप बैंकिंग वर्क काफ़ी टाइम से कर रहे हैं, फिंगरप्रिंट के इस्तेमाल आप काफ़ी टाइम से इस्तेमाल कर रहे हैं फिंगरप्रिंट, तो आपके लिए ये एग्जाम बहुत ज़्यादा मतलब कठिन तो नहीं होने वाला है, क्योंकि इसमें इस तरह की सवाल आते हैं, ज़्यादातर टेक्निकल सवाल आते हैं। इसके अलावा मार्केटिंग, मतलब किस तरह से आप कस्टमर के साथ व्यवहार करेंगे, कैसा आपका व्यवहार होना चाहिए, कस्टमर से आप किस तरह से रेस्पॉन्स करेंगे, कस्टमर आपको क्या क्या देगा विड्रॉल के लिए, इस तरह के सवाल ही आते हैं। तो अगर इन चीज़ों को आप फॉलो कर लेंगे तो ये एग्जाम आपके लिए बहुत कठिन नहीं होने वाला है। फिर भी खास करके कौन-कौन सी साइट में जाके क्या-क्या मिलता है, मैं कोशिश करूंगा इसके ऊपर भी वीडियो बनाने के लिए, ताकि आप सभी को समझ में आ जाए। आप बात करता हूँ खास मुद्दे के ऊपर। वो खास मुद्दा है कि आपका एग्जामिनेशन। काफ़ी लोग क्या कर रहे हैं कि अपनी एग्जाम को क्लियर करने के लिए वो टोटके का इंतजार मतलब जाल में फंस रहे हैं। टोटके की जाल में किस तरह से फंस रहे हैं आप सभी को पता होगा। वेस्ट बंगाल की और त्रिपुरा की कुछ खास जॉब एंड जॉब के साथ जुड़े हुए कठिन परिस्थितियों के बारे में आपने देखा होगा। कल वेस्ट बंगाल की हमारे एक यूट्यूबर जिसका नाम अजय मंडल है और उनका चैनल का नाम डिजिटल अजय बांग्ला है। अजय बांग्ला ने भी डिस्क्राइब किया था किस तरह से फर्जी एग्जामिनेशन हो रहे हैं और लोग फर्जी CERTIFICATE अपने पास लेके आ रहे हैं। इनको लग रहा है कि CERTIFICATE तो ओरिजिनल है, तो इसमें फर्जी वाला क्या बात है। आप सभी को पता हो या ना हो, मैं आप सभी को इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। जैसे अजय ने बताया, वैसे वेस्ट बंगाल और त्रिपुरा में त्रिपुरा में दस हज़ार तीन सौ तैंतालीस तीन सौ तेईस लोगों का ऑलरेडी आज से छः सा छः से सात साल पहले जॉब चला गया है, वो गलत तरीके से जॉब देने के लिए, जबकि वो सही तरीके से नौकरी लगभग पाँच साल ऑलरेडी कर लिया था।
पाँच साल करने के बावजूद भी उनका जॉब नहीं रोका, रोक नहीं पाया और सभी का नौकरी त्रिपुरा से चले गए। उसी तरह से वेस्ट बंगाल में फर्जी तरीके से जॉब देने की वजह से और फर्जी तरीके से एग्जामिनेशन पास कराने की वजह से वेस्ट बंगाल में भी काफ़ी लोगों का ऑलरेडी जॉब जा चुका है। तो आप सभी से निवेदन है, अगर आप भी इस तरह के टोटके की व्यवस्था कर रहे हैं या फिर इस तरह के टोटके की जाल में फंस रहे हैं तो इससे थोड़ा निवृत्त रहिए, मतलब दूर रहने की प्रयास कीजिए। आजकल बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल हैं, आज खास करके ऐसे बहुत सारे Telegram Channel हैं जहाँ पे वो लोग दावा करते हैं कि आप हमसे संपर्क कीजिए, बिना सेंटर में बैठे या फिर बिना आपको कुछ टाइप करते हुए भी हम आपको पास करा देंगे और आपका मार्क्स 90 से 95 परसेंट का रहेगा, मतलब आप बेहतर मार्क्स के साथ एंट्री कर सकते हैं। और एग्ज़ाम जो है वो आपको नहीं देना होगा, पूरा पूरा एग्ज़ाम हम कर देंगे। अगर आगे चल के, अगर आज आप एग्ज़ाम खुद नहीं क्लियर करते हैं, आगे चल के ऐसा किसी परिस्थिति की सामना अगर करना पड़े आधार की तरह, आधार में भी खास ऐसा ही हुआ था, आधार में बहुत लोग बहुत उल्टा सीधा कुछ कर रहे थे और जब आखिर में कुछ लोग ट्रेनिंग लिए बगैर ही पास कर लिया था, क्योंकि पास करने का शायद साधन कुछ और था, जो भी हो, आधार में भी ऐसे ही हुआ। देश का लाखों लोग आधार का काम से रातों रात बंद हो गए और अपना काम बंद हो गया लाखों लोगों का, और उनका मशीन जो है वो बेकार हो चुका है। इसमें मैं भी शामिल हूँ, क्योंकि मैं भी सीएससी का ऑपरेटर हूँ, उस समय सुपरवाइजर था और मेरे पास छः छः ऑपरेटर था। और इसके बाद हमने इसको कंटिन्यू नहीं करा क्योंकि आगे का स्कीम में हम काम नहीं कर सकते। उसमें क्या होता कि हम बैंक, हम लोग को बैंक में जाना पड़ता, जबकि हमारे पास सारे सर्टिफिकेट्स है और सारे ऑपरेटर जो है एक्टिव है। फिर भी फिर हम नहीं कर पाए, कुछ दिन चाइल्ड चला, उसके बाद चाइल्ड भी बंद हो गया, फिर यूसीएल भी बंद हो गया, तो सब कुछ बंद हो गए और इसके बाद हम कंटिन्यू नहीं कर पाए। इसका सबसे बड़ी रीजन वही है कि कुछ लोगों ने गलत किया था। तो हम नहीं चाहते कि आपके साथ भी इस तरह की आगे कार्रवाई हो और आपकी सेंटर बंद हो जाए। इससे क्या होगा, आपका बहुत बड़े नुकसान जो है वो होने वाले हैं। सेंटर बंद होने से तुरंत आपका कुछ नुकसान नहीं होगा। जो नुकसान सबसे बड़ा होगा कि कस्टमर को पता चल जाएगा कि आपके सेंटर में ये काम होता है और अचानक किसी दिन पता चलेगा नहीं हो रहा है। तो मतलब जो लोग पहले से जानते थे, पंद्रह दिन से, बीस दिन से, दो साल से जानते थे कि आपके पास बैंकों का काम होता है, अकाउंट ओपनिंग का, ओपनिंग का काम होता है, अचानक आपका किसी CERTIFICATE की वजह से आपका सेंटर बंद कर दिया जाता है, फिर कस्टमर आके घूम के जाता है, वो बहुत ही दर्दनायक होता है, दर्ददायक होता है। सो इस चीज़ों से निवृत्त रहने की कोशिश कीजिए ताकि इस तरह की चीज़ आपको झेलना ना पड़े। सो, आखिर में आपको मैं वही कहना चाहता हूँ कि IIBF EXAM जो है ज़रूरी है। सिर्फ IIBF EXAM ज़रूरी नहीं, IIBF पास, पास करना और पास वाला CERTIFICATE अभी ज़रूरी, बहुत जल्दी बन जान, बनने जा रहे हैं। पहले से सीएसपी के लिए ज़रूरी है और अभी सीएससी वाले के लिए भी ज़रूरी है। आगे चल के छोटे मोटे पोर्टल में जो लोग काम कर रहे हैं, छोटे मोटा बोलना भी बहुत कठिन है। छोटा मोटा मतलब छोटा है पर मोटा है, जैसे like pay near by pay near by में भी कुछ दिन में IIBF certificate जो है वो ज़रूरी हंड्रेड परसेंट ज़रूरी होने वाला है। फिलहाल तो स्किप स्किप करके काम चला रहे हैं। तो सभी इस एग्जाम को क्लियर कर लीजिए और सिस्टमेटिक वे में कीजिए, ट्रेनिंग ले लीजिए, आराम से सेंटर में जाके एग्जाम दे दीजिए। किसी भी फर्जी लोगों की बातों में आके कुछ चंद पैसे के लिए या फिर कुछ चंद समय गंवाने के चक्कर में फर्जी एग्जाम देके फर्जी CERTIFICATE घर में मत बुलाइए। इसमें इससे इसके लिए आपको आगे जाके मुश्किल के सामने करना पड़ सकते हैं, आप मुश्किल का सामना आपको करना पड़ सकता है। सो बी प्रिपेयर रहिए और आराम से एग्जाम दीजिए, हंड्रेड परसेंट आप पास हो जाएंगे। तो एग्जाम जल्दी दे दीजिए और अपना CERTIFICATE जल्दी कलेक्ट कर लीजिए। यही वीडियो का मेन मोटो था। और दूसरा मोटो था किसी जालसाजी में खुद को नहीं फंसाना है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से काफी सारा न्यूज आपके पास गया है, आप चीजों को समझे हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा और वीडियो पे बने रहने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।